Hello everyone, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल Indo Pathshala पर। आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं sports current affairs 2023 को। लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है हमारे लिए वो है चेस वर्ल्ड कप 2023। इसमें क्या क्या हुआ वो देखते हैं। चैंपियन बने मैग्नस कार्लसन, नॉर्वे के खिलाड़ी हैं। एंड चेस में बात करें पूरे विश्व में तो नंबर वन खिलाड़ी हैं ये अभी, ठीक है। रनर अप मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर फाइनल में हारे हैं आर प्रज्ञानंद जो कि हमारे भारत के खिलाड़ी हैं एंड काफ़ी युवा हैं ये, 18 साल के हैं सिर्फ, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं एंड 18 साल की उम्र में ये चेस वर्ल्ड कप के फाइनल तक पहुंचे एंड यहाँ तक पहुंचने वाले यंगेस्ट वर्ल्ड कप फाइनलिस्ट बन गए हैं, ये अभी आपको याद रखना है। Third place Fabiano Caruana USA से बिलोंग करते हैं। होस्ट किया गया इसे अजरबैजान की राजधानी बाकू में। नेक्स्ट वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की बात करें तो देखो अभी ये आयोजित कहां पर हुआ है, हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित हुआ है। एंड इंडिया ने सिर्फ यहां पर एक ही मेडल जीता है, वो भी है गोल्ड। एंड वह गोल्ड मेडल हमें किसने दिलाया है, नीरज चोपड़ा साहब ने दिलाया है, याद रखिएगा। एंड यह फर्स्ट इंडियन बन गए हैं जिन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। नीरज चोपड़ा की बात करें तो इनका संबंध जैवलिन थ्रो से है। एंड इसके तुरंत बाद ही ये जो है ज्यूरिख डायमंड लीग भी खेले जाके जो स्विट्जरलैंड में आयोजित हुआ, वहां पर ये सिल्वर जीते हैं, ठीक है। गोल्ड जीता है जाकुब वेडलेस ने जो कि चेक रिपब्लिक के खिलाड़ी हैं। नीरज चोपड़ा को पद्मश्री 2022 से सम्मानित किया जा चुका है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड सम्मानित किया जा चुका है इनको 2021 में, जो कि इंडिया का हाईएस्ट स्पोर्ट्स ऑनर है, आप सबको पता होना चाहिए। नीरज चोपड़ा किस राज्य से हैं, हरियाणा से हैं, ये भी पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर हॉकी फाइव एस एशिया कप 2023, देखो जो नॉर्मल हॉकी होता है उससे है एक जो है अलग यह टूर्नामेंट है। जिस तरह से देखो क्रिकेट का जो है शॉर्टर वेरिएंट है आईपीएल, है ना, इंडियन प्रीमियर लीग, काफ़ी ज़्यादा लोग देखते हैं, काफ़ी इंटरेस्ट लेते हैं आईपीएल में। तो उसी तरह से जो है हॉकी का भी एक शॉर्टर वेरिएंट निकाला गया है फाइव एस। फाइव एस इसका इसलिए नाम है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ जो है पांच खिलाड़ी पार्टिसिपेट करेंगे, जिनमें तो चार आपके प्लेयर होंगे एंड एक गोलकीपर होगा। तो याद रखिएगा ये जो है नॉर्मल हॉकी से अलग वेरिएंट है, ठीक है। आगे देखो बात करें men's five S hockey Asia cup की, तो यहाँ पर चैंपियन रहा है इंडिया, फाइनल में हराया इंडिया ने पाकिस्तान को। होस्ट किया गया ओमान के सलाह में। एंड यह जो है वर्ल्ड कप जो इसका होने वाला है 2024 में होगा हॉकी फाइव एस का, ये कहाँ पर आयोजित होगा, ओमान के मस्कट में, ठीक है। तो ये एक तरह से जो है एशिया का जो है क्वालिंग क्वालिफाइंग टूर्नामेंट के तौर पे भी इसको देखा जा रहा था। एंड भारत की टीम ने पार्टिसिपेट जो है क्वालिफाइंग मतलब कर लिया है यहाँ के लिए, hockey five S world cup 2024 के लिए, जो कि ओमान के मस्कट में आयोजित होगा। वीमेन का भी इसी तरह का एक टूर्नामेंट आयोजित कराया गया एंड वीमेन में भी जो है चैंपियन रही है इंडिया ही, याद रखिएगा। इन्होंने फाइनल में थाईलैंड को हराया है। तो ठीक है, नॉर्मल हॉकी में कितने प्लेयर पार्टिसिपेट करते हैं, ग्यारह। जो फाइव एस हॉकी वर्ल्ड कप है इसमें सिर्फ पांच करेंगे, ये पता होना चाहिए। एशियन गेम्स भी काफ़ी ज़्यादा खबर में है, ये भी अभी आयोजित होने वाला है कुछ समय बाद ही।
नाइनटीथ एडिशन इसका आयोजित हुआ 2023 में। होस्ट कौन कर रहा है? चाइना का हंगजाऊ शहर होस्ट कर रहा है, ठीक है। डेट की बात करें तो 23 सितंबर 2023 से लेकर 8 अक्टूबर 2023 तक आयोजित किया जाएगा। एंड यहाँ पे क्रिकेट के भी मैचेस कराए जाएंगे। तो इंडिया के जो मेंस क्रिकेट टीम है उसके कैप्टन बने ऋतुराज गायकवाड़ एंड वीमेन के हैं हरमनप्रीत कौर। अगला जो एशियन गेम्स है 2026 वाला, हर चार साल में एक बार एशियन गेम्स होता है, ओलंपिक भी एक बार ही होता है, चार साल में एक बार, है ना। फिर आपका हॉकी वर्ल्ड कप है, क्रिकेट वर्ल्ड कप है, ये सभी जो टूर्नामेंट है चार साल में एक बार आयोजित किए जाते हैं। तो 2026 एशियन गेम्स जो है यह जापान के नगोया में आयोजित किया जाएगा। First Asian hockey sorry hockey बोल रहा हूँ, फर्स्ट एशियन गेम्स जो है वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एसएससी बहुत बार प्रश्न पूछ चुका है यहाँ से। 1951 में हुआ था इंडिया के न्यू दिल्ली में। एंड यहाँ पर देख सकते हो चार साल में एक बार आयोजित होता है ये। फिर यहाँ पर थर्ड खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का, तो इसको, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? यूपी में हुआ। मेन जो सिटी था इसका आयोजन करने वाला वो कौन था? लखनऊ। मैस्कॉट था जीतू जो कि एक बारहसिंगा है। एंड बारहसिंगा जो है यूपी का स्टेट एनिमल है, ये भी पता होना चाहिए। टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज की अगर बात करें तो नंबर वन पर है पंजाब, नंबर टू पे अमृतसर गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, थर्ड पे रहा है कर्नाटक का जैन यूनिवर्सिटी। फर्स्ट पे जो रहा है उसके आप एक बार मेडल याद रख लेना। टोटल 69 मेडल जीते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी ने, 26 गोल्ड, 17 सिल्वर, ब्रॉन्ज 26, ठीक है। बात करें यहाँ पर फिफ्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स की जो 2023 में आयोजित हुआ, कहां पर? भोपाल में, मध्य प्रदेश के भोपाल में, ठीक है। मैस्कॉट यहाँ पे था आशा जो कि एक चीता है। एंड टॉर्च की बात करें तो हो रहा है अमरकंटक। अमरकंटक आप सबको पता है ना, जहां से कौन कौन सी नदियां निकलती है ये आप मुझे बता दो। दो इंपॉर्टेंट नदियां यहां से निकलती हैं, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। महाराष्ट्र जो है यहाँ पे टॉप पे रहा है। महाराष्ट्र अगर बात करें तो टोटल यहाँ पर मेडल देखो, गोल्ड की बात करें तो छप्पन, सिल्वर पचपन एंड पचास ब्रॉन्ज। नंबर टू पे हरियाणा राज्य रहा है, नंबर थ्री पर रहा है एमपी जहां पर यह आयोजित हुआ था। आगे फीफा वीमेन वर्ल्ड कप 2023, तो चैंपियन की बात करें तो स्पेन चैंपियन बना है, इसका जो है फर्स्ट टाइटल है ये। फाइनल में स्पेन ने इंग्लैंड को हरा दिया। Golden glove, golden boot, golden ball, ये सब इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ग्लोब मिला है मैरी अप्स को जो कि इंग्लैंड की है। हिनाता मियाजावा जो है इनको मिला है golden boot and golden ball मिला है आइटना बॉनमाटी को जो कि स्पेन के लिए खेलती हैं। होस्ट कंट्री मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड में आयोजित किया गया है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर आईएसएसएफ जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023, तो शूटिंग का जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 की बात करें तो कहां पर आयोजित हुआ, तो देखो साउथ कोरिया के चैंगवोन शहर में आयोजित हुआ है, ये पता होना चाहिए। 14 जुलाई से 25 जुलाई तक थर्ड एडिशन था ये। एंड इंडिया जो है यहाँ पर देखो टोटल 17 मेडल जीता है, 6 गोल्ड, 6 सिल्वर, 5 ब्रॉन्ज। एंड रैंकिंग की बात करें तो नंबर 2 पे जो है भारत हमारा रहा है।
कनाडा ओपन की बात करें 2023 की, तो यहाँ पर देखो इसको जो है मेन सिंगल्स का टाइटल है वो लक्ष्य सेन ने जीत लिया है। फिफ्टी एट्थ एडिशन था इसका। एंड इंडिया के बैडमिंटन प्लेयर हैं लक्ष्य सेन। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में जो है यह गोल्ड जीत चुके हैं। ऑल इन इंग्लैंड ओपन 2022 में यह सिल्वर जीत चुके हैं। अर्जुन अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है 2022 में। एंड कहाँ से आते हैं? उत्तराखंड के अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट से, ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट है 2023 का वर्ल्ड आर्चरी यूथ चैंपियनशिप। पीछे हमने एक शूटिंग का देखा, अभी देखो आर्चरी का यूथ चैंपियनशिप है। तो टोटल इंडिया ने यहाँ पर मेडल जीते हैं देखो ग्यारह, छह गोल्ड, एक सिल्वर और चार ब्रॉन्ज। इंडिया का पोजीशन की बात करें तो सेकंड पोजीशन पे रहा है भारत। एंड आयरलैंड में आयोजित किया गया था ये, याद रखिएगा। 2025 का जो आर्चरी यूथ चैंपियनशिप जो है ये कहां पर आयोजित किया जाएगा? कनाडा के विनीपेग में, याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे के एडिशन भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, जरूर याद रखिए। डूरंड कप अभी अभी समाप्त हुआ है तीन सितंबर को ही। तो यहाँ पर देख लेते हैं चैंपियन बना है मोहन बागान, सबको पता चल गया वो अभी तक। सत्रहवां टाइटल इन्होंने जीता है एंड सबसे ज्यादा खिताब जीतने वाली ये टीम बन गई है मोहन बागान डूरंड कप की। नंबर टू पे है ईस्ट बंगाल एंड नंबर टू पे सबसे ज्यादा खिताब इन्होंने ही जीता है, ईस्ट बंगाल नहीं, सोलह खिताब इनके पास है, याद रखिएगा। एक सौ बत्तीसवां एडिशन था एंड यह एशिया का ओल्डेस्ट फुटबॉल टूर्नामेंट है। पूछा जाता है ना डूरंड कप का संबंध किस स्पोर्ट्स से है, तो बताना है आपको फुटबॉल है ना। फाइनल मैच खेला गया कहां पर? कोलकाता के साल्ट लेक स्टेडियम में। देखो दो राज्यों ने मिलकर इसको आयोजित किया है, एक तो कोलकाता जो कि वेस्ट बंगाल का शहर है एंड गुवाहाटी एंड काकराझार जो कि असम के शहर है ना। तो दो राज्यों ने मिलकर आयोजित किया है, याद रखिएगा। टोटल टीम यहाँ पर कितनी गई थी? चौबीस। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं number one chess player Bharat के। देखो अभी तक हमारे भारत के नंबर वन चेस प्लेयर कौन थे, इनका नाम क्या है? ये देखो तस्वीर में दिख रहे हैं ना, विश्वनाथन आनंद यहाँ पर दिख रहे होंगे, जो कि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर भी बने थे। लेकिन इनको पछाड़ दिया है किसने? डी गुकेश ने। एंड डी गुकेश जो है यह इंडिया के अभी नंबर वन चेस खिलाड़ी बन गए हैं, ये आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड की अगर मैं बात करूं तो वर्ल्ड का मैंने आपको बताया ही, मैग्नस कार्लसन है जो कि नॉर्वे के लिए खेलते हैं। याद रखिए, आपसे पूछा जा सकता है कि डी गुकेश का संबंध किस खेल से है, तो किससे है? चेस से। वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की अगर मैं बात करूं तो यहां पर देखो इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीते हैं, तो टोटल दस मेडल इंडिया ने जीते हैं, तीन गोल्ड, चार सिल्वर, तीन ब्रॉन्ज, है ना। सुमित एंटिल जो कि जेवलिन थ्रो से संबंधित है, इन्होंने गोल्ड जीता। सचिन खिलाड़ी की बात करें तो ये जो है इन्होंने गोल्ड जीता शॉटपुट में। अजीत सिंह ने भी गोल्ड जीता जेवलिन थ्रो। तो ये तीन गोल्ड वाले जो प्लेयर है ना, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। कहां पर आयोजित किया गया, तो पेरिस में इसको आयोजित किया गया, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एंड बात करें, यह जो है इंडिया का बेस्ट एवर ऑल कंपटीशन था जहां पर इन्होंने मेडल जीता है, ठीक है। दस मेडल अभी तक इंडिया ने कभी नहीं जीते थे। पिछली बार जो दुबई में एडिशन हुआ था ना दो हज़ार उन्नीस में, वहां पर इंडिया ने नौ मेडल जीते थे। अभी जो है सबसे हाईएस्ट मेडल इंडिया का रहा है दस। आगे देखिए, वर्ल्ड एक्वेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की बात करें तो इसको जो है होस्ट कहाँ पर किया गया? जापान के फुकुओका में। देखो इस तरह से प्रश्न दिया जा दिया जाता है, ठीक है, कि वर्ल्ड एक्वेटिक चैंपियनशिप 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ, तो सिंपल सा आंसर आपको बता देना है जापान का फुकुओका, ये आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट है यहाँ पर देखो India first ever historic women kabaddi league जो हुआ था दुबई में, तो फाइनल यहाँ पर जो है पंजाब पैंथर्स वर्सेस उमा कोलकाता खेला गया, ये आपको याद रखना है। एंड यहाँ पर जो है कोलकाता की टीम जो है इन्होंने इस खिताब को जीत लिया था फाइनल में, ये आपको पता होना चाहिए, यानी उमा कोलकाता ने इस फाइनल को जीता था। एंड ये याद रखना कि first ever historic women's kabaddi league कहाँ पर आयोजित हुआ? दुबई में, यूएई का शहर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जहां पर आपको आईसीसी का हेडक्वार्टर भी देखने को मिलता है। आगे देखो यहाँ पर है सात्विक साईराज एंड एक रंकी रेड्डी एंड दूसरे खिलाड़ी है चिराग शेट्टी। ये दोनों देखो बैडमिंटन खेलते हैं एंड काफी ज्यादा ये खिताब जो है ना हमेशा जीतते रहते हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन्होंने सिक्योर किया है फोर्थ चैंपियनशिप दिस ईयर, वो आपको मैं आगे दिखाऊंगा, ठीक है, आगे हम देखेंगे। यहाँ पर देखो कोरिया ओपन का जो है ना मेंस डबल का फाइनल भी इन्होंने जीत लिया है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो इनका जो है जो जो भी खिताब जीते इन्होंने। स्विस ओपन की बात करें जो कि स्विट्जरलैंड बसेल में हुआ, यहाँ पर B W F world tour super 300 जो है वो इन्होंने जीत लिया। एशिया चैंपियनशिप जो है यूएई के दुबई में आयोजित हुआ, यहाँ पर इन्होंने B W F world tour super 1000 को जीत लिया, इसलिए टूर्नामेंट के नाम है, ठीक है। इंडोनेशिया ओपन की बात करें तो जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ, ये भी इन्होंने जीता। कोरियन ओपन की बात करें तो साउथ कोरिया के येउसोउ में आयोजित हुआ, B W F world tour super 500 इन्होंने जीता है, ये आपको पता होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एंड इनका संबंध किससे है? बैडमिंटन से। Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Shetty. Squash world cup 2023 की बात करें तो यह चैंपियनशिप जो है कब आयोजित हुआ? 13 से 7 जून तक आयोजित हुआ। कहां पर? तमिलनाडु के चेन्नई में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इजिप्ट जो है यहाँ पर इन्होंने फाइनल जीत लिया है, ये याद रख लीजिएगा। इन्होंने फाइनल में हराया मलेशिया को। एंड इजिप्ट जो है यह had won the last edition, यानी पिछली बार भी यही जीता था, जो कहाँ पर हुआ था? चेन्नई में ही आयोजित हुआ था 2011 में, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नहीं नहीं मतलब पिछली बार मतलब इन्होंने लास्ट एडिशन जो जीता था ना चेन्नई 2011 में जहां पर आयोजित हुआ तो वो इन्होंने जीता था, ठीक है, इजिप्ट की बात हो रही है। आगे है thirty seventh edition Indian national games 2023 का। ये प्रश्न एग्जाम में आ भी चुका है कि थर्टी सेवेंथ जो नेशनल गेम्स है 2023 वाला कहाँ आयोजित किया जाएगा, तो कहाँ पर किया जाएगा? गोवा में आयोजित किया जाएगा। टोटल टीम आएगी सैंतीस, इवेंट सैंतीस कराए जाएंगे, याद रखिएगा। एंड बात करें मेन वेन्यू है GMC athletic stadium Bambolim. And ये जो मैस्कोट है इसका रखा गया है वो है मोगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि इंडियन बाइसन है, याद रखिएगा। ये देखो प्रमोद सावंत जी हैं गोवा के सीएम।
आगे यहाँ पर देखो मैं ग्रैंड स्लैम 2023 को एक बार रिवाइज करा देता हूँ फटाफट। Wimbledon Open, French Open, last में यहाँ पर है ऑस्ट्रेलियन ओपन जो नीचे दिख रहा है आपको। मेंस सी यहाँ पर देखो सिर्फ सिंगल्स टाइटल मैंने कवर किए, ठीक है। तो मेंस की बात करें विंबलडन ओपन में चैंपियन रहे हैं कार्लोस अल्कराज, फाइनल में इन्होंने हराया नोवाक जोकोविच को। विमेन में बात करें तो चैंपियन बनी है मार्केटा वैंडरसोवा एंड ओन्स जेबियर को इन्होंने फाइनल में हराया जो कि टूनिसिया से आती हैं। किस तरह के कोर्ट पे खेला जाता है? ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। एडिशन कौन सा था इस बार? One thirty six. French Open की बात करूं, चैंपियन बने नोवाक जोकोविच, सर्बिया से आते हैं। कैस्पर रूड को इन्होंने फाइनल में हरा दिया जो कि नॉर्वे के खिलाड़ी हैं। विमेन सिंगल्स टाइटल की बात करें तो चैंपियन बनी है ईगा स्वियाटेक जो कि अभी इन्फोसिस की ब्रांड एम्बेसडर भी बनाई गई हैं, पोलैंड की खिलाड़ी हैं। रनरअप यानी इन्होंने फाइनल में हराया है कैरोलिना मुचोवा को जो कि चेक रिपब्लिक की खिलाड़ी हैं। क्ले कोर्ट पे खेला जाता है फ्रेंच ओपन, एक सौ सत्ताईसवां एडिशन इस बार आयोजित किया गया। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की बात करूं तो चैंपियन नोवाक जोकोविच, याद रखिएगा। रनरअप यानी इन्होंने फाइनल में किसको हराया? स्टेफानोस सित्सिपास को जो कि ग्रीस के खिलाड़ी हैं। वीमेन में बात करूं तो चैंपियन रही है आर्यना सबालेंका, याद रखना। एंड बात करें यहाँ पर रनर अप की तो वह है एलेना राइबाकिना जो कि कजाकिस्तान के खिलाड़ी हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। हार्ड कोर्ट पे खेला था ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक सौ ग्यारहवां एडिशन था इस पर, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखो अब आगे हम एमसीक्यू पर, किस टीम ने रिकॉर्ड नौवीं बार सैफ चैंपियनशिप 2023 जीता है? तो ये हमारे भारत ने जीता है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। एंड बात करें तो देखो इंडिया का ये नाइन्थ टाइटल है सैफ चैंपियनशिप में। एंड इंडिया ने किसको हराया? कुवैत को हरा दिया पेनल्टीज में पाँच चार से। फाइनल मैच खेला गया बेंगलुरु के श्री कौन सा है भाई, कंतीरावा स्टेडियम में, याद रखिएगा। एंड 2023 का एक और याद रखना है आपको, इंटरकॉन्टिनेंटल कप हुआ था जिसको हम 2023 हीरो इंटरकॉन्टिनेंटल कप के नाम से भी जानते हैं, इसको भी भारत नहीं जीता है। फाइनल में किसको हराया यहाँ पर? लेबनान को, याद रखिएगा। वेन्यू क्या था? ओडिशा, भुवनेश्वर। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी ईयर्स में जो जीता है इंडिया ने सैफ चैंपियनशिप वो लिखा हुआ है 1993, 1997, 1999, 2005, 9, 11, 15, 21, 23। फिर है who became the first transgender women player to play in international cricket, इनका नाम है ऑप्शन बी डैनियल मैकगाए, याद रखिएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड ये जो है फर्स्ट ट्रांसजेंडर वीमेन बन गए हैं जो कि इंटरनेशनल क्रिकेट खेलेंगी। इनका जन्म हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, लेकिन अभी जो है कहाँ पर ये शिफ्ट हो गई हैं? कनाडा में, तो इसलिए जो है कनाडा के लिए यह खेलेंगी, ये आपको पता होना चाहिए। बात करें इटालियन ग्रैंड प्री 2023 का खिताब किसने जीता है, तो ये देखो मैक्स वर्स्टैपेन लगातार पिछले साल से ये जीते जा रहे हैं भाई, लगभग सारे जो होते हैं ना ग्रैंड प्री ये सब यही जीत रहे हैं अभी फिलहाल। यहाँ पर देखो मैक्स वर्स्टैपेन की बात करें तो देखो रेडबुल की कार चलाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। एंड इन्होंने देखो रिकॉर्ड तोड़ दिया है, लगातार दस जो है ना फार्मूला वन के रेस इन्होंने जीत लिए हैं। एंड इन्होंने सेबेस्टियन वेटल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है जिन्होंने दो हज़ार नौ में लगातार जो है नौ ग्रैंड प्री जीते थे, ये आपको पता होना चाहिए। चलो आगे देखते हैं। यहाँ पर देखो जो भी मैक्स वर्स्टेपन के खिताब है सब लिखे गए हैं, मतलब अभी तक जो भी फार्मूला वन के रेसेस हुए हैं ना सब यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप एक बार देख सकते हो पूरी लिस्ट देखो, मैक्स वर्स्टेपन ही सभी जगह दिख रहे हैं ना। Saudi Arabia grand prix Sergio Perez, इनका नाम याद रख लेना, रेडबुल की कार ये भी चलाते हैं, मैक्सिको से बिलोंग करते हैं। मैक्स वर्स्टेपन नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं। अजरबैजान ग्रैंड प्री जो है ये भी सर्जियो पेरेज ने जीता है, तो ये दोनों आपको याद रख लेने हैं, बाकी सारे Max Verstappen. Which team won the IPL 2023 title? 2023 का आईपीएल किसने जीता? Chennai Super Kings, option भी सही हो जाएगा। फाइनल में हराया किसे भाई? गुजरात टाइटंस को हरा दिया सात विकेट से। एंड ये सीएसके का पांचवा खिताब है, ये आपको पता होना चाहिए। फाइनल मैच का प्लेयर ऑफ द मैच कौन बने? वो बने डेविन कॉनवे, ये पता होना चाहिए। सीएसके कैप्टन एम एस धोनी, कहां पर आयोजित हुआ था इस बार आईपीएल? इंडिया में ही हुआ। फाइनल मैच खेला गया नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम में, जो कि गुजरात के अहमदाबाद में है एंड विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी है। ऑरेंज कैप मिलता है सबसे ज्यादा रन बनाने वाले को एक सीजन में, शुभमन गिल को मिला इस बार, गुजरात टाइटंस के लिए खेल रहे थे। पर्पल कैप मिला है मोहम्मद शमी को, ये भी गुजरात टाइटंस के लिए ही खेल रहे थे। Most valuable player Shubman Gill, याद रखिएगा। एंड फास्टेस्ट फिफ्टी किसने लगा दिया आईपीएल का? वो है यशस्वी जायसवाल, राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल रहे थे इस पिछली बार। तेरह बॉल में इन्होंने फिफ्टी लगाए केकेआर के विरुद्ध। और देखो फाइनल मैच का जो है ना प्लेयर ऑफ द मैच याद रख लेना एक बार आप, डेविन कॉनवे है। आपको क्या पता याद आ रही होगी जडेजा की इनिंग कि हाँ जडेजा ने बहुत अच्छा खेला था, तो जडेजा को ही मिला होगा, नहीं डेविन कॉनवे को मिला था, याद रख लेना। भारत के एटी थर्ड चेस ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इनका नाम है आदित्य सामंत, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एंड एटी सेकेंड यानी बिरासीवें की बात करें तो थे प्रणीत बोपल्ला, याद रख लेना। फिर नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है दोहा डायमंड लीग 2023 में? तो दोहा डायमंड लीग कहां पर आयोजित हुआ, कहां की राजधानी है दोहा? कतर की है ना। यहां पर इन्होंने जीता है ऑप्शन ए गोल्ड, ठीक है। बाकी यहां पर देख सकते हो टोक्यो ओलंपिक 2020 में भी इन्होंने गोल्ड जीता था। एंड फिर यहाँ पर 2022 का वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप है, 2022 का ही है, 2023 का मैंने बताया ही आपको गोल्ड जीते हैं, 2022 में सिल्वर जीते थे। डायमंड लीग 2022 जो हुआ था वहां पर इन्होंने गोल्ड जीता था, ठीक है। Which country will host 2023 ICC cricket world cup? ये आयोजित हो रहा है हमारे भारत में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एंड अभी जो एशिया कप चल रहा है वो कहां पर आयोजित हो रहा है? दो देश मिलकर आयोजित कर रहे हैं, चार मैच खिलाए गए पाकिस्तान में, बाकी के जो मैचेस है वो श्रीलंका में आयोजित होंगे, है ना। यहाँ पर इंडिया की बात करते हैं 2023 आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप की, तो यहाँ पर देखो डेट कब से स्टार्ट होने वाला है, ये पाँच अक्टूबर से नवंबर 19 तक चलेगा। ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं वर्ल्ड कप के शाहरुख खान, ये याद रख लेना। अच्छा, पिछली बार का जो वर्ल्ड कप है क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में आयोजित हुआ था, इंग्लैंड चैंपियन बना था, फाइनल में इंग्लैंड ने हरा दिया था न्यूजीलैंड को। एंड होस्ट जो है इंग्लैंड एंड वेल्स दोनों के द्वारा मिलकर किया गया था, पता होना चाहिए।
फिर है who won men's singles title at 2023 Italian Open, तो यहाँ पर इस खिताब को जीत लिया है ऑप्शन ए डैनियल मेदवेदेव ने, ठीक है, याद रखिएगा men's singles title Daniil Medvedev ने जीता। वीमेन का सिंगल टाइटल जीता था एलेना रेबाकिना ने, ये आपको पता होना चाहिए। आगे है which country won 2023 ACC men's premier cup title, तो इसको जीता है नेपाल ने, होस्ट भी किया था नेपाल ने ही, नेपाल ही जीती भी है। फाइनल में नेपाल ने हराया है यूएई को, ये पता होना चाहिए। प्लेयर ऑफ द सीरीज बने हैं नेपाल के जो बॉलर हैं संदीप लामिछाने। फिर है which country won the title of fourth Asian kho kho championship 2023, तो ये जीता है किसने? इंडिया ने जीता है। जो भी इंडिया जीतता है या फिर किसी भी स्पोर्ट्स को आयोजित करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इंडिया जो है इन्होंने मेंस एंड वीमेन दोनों का जो है खो खो चैंपियनशिप इस बार जीत लिया है, ये आपको पता होना चाहिए। एंड इसको आयोजित कहाँ पर कराया गया था? असम में आयोजित कराया गया था। फिर है which team won the title of 2023 women's premier league, and यहाँ से प्रश्न आपके जो है एसएससी एमटीएस में अभी पूछा गया है कि किस किस टीम को हरा के मुंबई इंडियंस ने जो है फाइनल का खिताब जीता था। आप बताओ मुझे किसने किसको हराया था? तो देखो खिताब तो जीता था मुंबई इंडियंस ने, फाइनल में किसको हराया था ये प्रश्न पूछा गया था एसएससी एमटीएस में, तो दिल्ली कैपिटल्स को इन्होंने फाइनल में हराया था, ठीक है। Orange cap Meg Lanning, purple cap मिला था हेले मैथ्यूज को, याद रखिएगा प्लेयर ऑफ द सीरीज भी हेले मैथ्यूज ही थी। टाटा ग्रुप जो है स्पॉन्सर रहा है आईपीएल का भी एंड वीमेन आईपीएल का भी। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो क्रिकेट फॉर्मेट है, ये सब लिखे हुए हैं। बाकी यहाँ पर आप एक, एक बार आपको देख लेना है, बाकी मैंने पीछे आपको बता दिया जो भी इंपॉर्टेंट थे। फिर है who become the most expensive player of the women's Indian Premier League 2023, तो मोस्ट एक्सपेंसिव यानी सबसे महंगी खिलाड़ी कौन बिकी थी? इनका नाम है स्मृति मंधाना, ठीक है। एंड स्मृति मंधाना किस टीम के लिए खेल रही थी? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए। एंड अगर मैं बात करूं आईपीएल 2023 के मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर की, तो ये तो वीमेन की हो गई ना। आईपीएल 2023 के मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर बने थे सैम करन, पंजाब किंग्स ने इनको खरीदा था कितना? साढ़े अठारह करोड़ में। फिर है which team won the title of Santosh trophy 2022-23, तो यह जीता है ऑप्शन सी कर्नाटक ने। एंड कर्नाटक का जो है पांचवा खिताब था। फाइनल में इन्होंने हरा दिया था मेघालय को। बेस्ट प्लेयर बने थे रॉबिन यादव, जो कि कर्नाटक के लिए खेलते हैं, ये पता होना चाहिए। And best goalkeeper Rajat Paul. Santosh trophy किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल, ये याद रख लेना, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। Who has won Asian billiards title recently, तो एशियन बिलियर्ड्स टाइटल की बात करें तो बिलियर्ड्स में देखो एक ही खिलाड़ी हैं पंकज अडवाणी, ज़्यादातर खिताब यही जीतते हैं, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, याद रखिएगा। कहाँ पर आयोजित हुआ था? कतर के दोहा में आयोजित हुआ था, ये पता होना चाहिए। Overall this is the Advani twenty fourth international title and eighth Asian crown है ये, ठीक है, पंकज अडवाणी के लिए।
आगे देखिए, which country won the title of 2023 men's hockey world cup. 2023 का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप किसने जीता है भाई? वो जीता है जर्मनी ने। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। फाइनल में जर्मनी ने किसको हराया ये भी इंपॉर्टेंट है, बेल्जियम को हराया है, ठीक है। थर्ड प्लेस पर आया नीदरलैंड। होस्ट कहां पर किया गया? भारत में आयोजित किया गया। दो महत्वपूर्ण शहर जो है जहां पर आयोजित हुआ है, भुवनेश्वर एंड राउरकेला में, याद रखिएगा। दो important stadium, Kalinga stadium and Birsa Munda international hockey stadium में सारे मैचेस कराए गए हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर है which country will host football 2027 Asian cup. Football का जो है एशिया कप 2027 में कहां पर आयोजित किया जाएगा? सऊदी अरबिया में किया जाएगा। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रख लीजिएगा। एंड नाइनटीन्थ एडिशन होगा ये फुटबॉल एशिया कप का। आगे है who won Laureus sportsman of the year award 2023। इस खिताब को जीता है लियोनेल मेसी ने। पिछली बार भी यही जीते थे, इस बार भी यही जीते हैं। अर्जेंटीना के फुटबॉलर हैं, पता होना चाहिए, लियोनेल मेसी। ऑप्शन भी सही हो जाएगा। Which country won maximum medal at 2023 Asian wrestling championship. तो एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में सबसे अधिक मेडल्स किसने जीते हैं? तो ये जीता है कजाकिस्तान ने, याद रखिएगा। नंबर वन पे कजाकिस्तान है, नंबर टू पे जापान, नंबर थ्री पे ईरान, नंबर सात पे हमारा भारत दिख रहा है। यहाँ पर देखो, है ना, एक गोल्ड, तीन सिल्वर, दस ब्रॉन्ज, है ना, तो याद रखिएगा। एंड कहाँ पर आयोजित हुआ था? अस्ताना में ही आयोजित हुआ था, कजाकिस्तान के। फिर है which team has won Ranji trophy 2023 title. तो 2023 रणजी ट्रॉफी किसने जीता है? ये जीता है सौराष्ट्र ने, याद रखिएगा। बंगाल को हराया था फाइनल में, ये इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। प्लेयर ऑफ द सीरीज बने थे अर्पित वासवद, जो कि सौराष्ट्र के लिए खेल रहे थे। आगे देखो, who won men singles title at 2023 badminton Asia championship. यहां पर आ, आ गया क्या, बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप की बात हो रही है ना। ऑप्शन ए एंथनी सिनुसका गिंटिंग ने यह खिताब जीता है। कहां पर आयोजित हुआ था? Sheikh Rashid bin Hamdan indoor stadium, याद रख लीजिएगा। एंड बात करें लोकेशन की तो दुबई यूएई में है यह स्टेडियम। बाकी मेन सिंगल्स टाइटल बता दिया, वीमेन सिंगल्स टाइटल एक बार आप देख लो, यहाँ पर है, ये कौन है भाई? ताई जू यिंग, याद रख लेना। मेंस का डबल खिताब यहाँ पर जीता है सात्विक साईराज रंकी रेड्डी एंड चिराग शेट्टी ने, ये इंपॉर्टेंट है। 2023 बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप की बात हो रही है। आगे देखो, who won men singles title Australian Open, ये मैंने आपको पीछे ही करा दिया, नोवाक जोकोविच ने जीता था। फाइनल में आया था स्टेफानोस सित्सिपास को। अभी मैं आपसे प्रश्न पूछ दूंगा एक आपको नहीं पता होगा क्योंकि आपने ध्यान से लेक्चर सुना ही नहीं है। बताओ स्टेफानोस सित्सिपास जो है किस देश से हैं? कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, देख के मत बताना बस। चलो आगे देखते हैं। Who became first female umpire in men's T twenty international match, इनका नाम है किम कॉटन, याद रख लेना, न्यूजीलैंड की है ये, ये आपको, आपको पता होना चाहिए। एंड पहली महिला बनी जिन्होंने मेंस के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में अंपायरिंग की है इन्होंने।
आगे who has won Kenya ladies open title 2023, ये आप क्वेश्चन सुनोगे ना तो आपको इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा होगा, लेकिन देखना एग्जाम इस तरह के प्रश्न आते हैं आजकल। इसको जीता है अदिति अशोक ने, यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अदिति अशोक जो है गोल्फ खेलती हैं भारत के लिए, ठीक है, जो पिछले बार ओलंपिक हुआ था ना नंबर 4 पे इन्होंने समाप्त कर दिया था, मेडल नहीं ला पाई थी बस। अदिति अशोक का संबंध किस खेल से है? गोल्फ, याद रख लेना, most important. Who became the first Indian skipper, पहले कैप्टन कौन बने भारत के जिन्होंने क्रिकेट के सभी तीनों फॉर्मेट्स में सेंचुरी लगा दिए? तो तीनों फॉर्मेट में सेंचुरी लगाने वाले पहले कैप्टन कौन बन गए? रोहित शर्मा, ठीक है, याद रखिएगा। आगे अर्जेंटीना ओपन का खिताब किसने जीता 2023 का? तो ये जीता है कार्लोस अल्कराज ने, पता होना चाहिए, जो कि विंबलडन ओपन 2023 का भी खिताब जीते हैं इस बार। फिर है who becomes official sponsor of Indian cricket team, तो यह बना है ड्रीम इलेवन, पता होना चाहिए। ड्रीम इलेवन ने रिप्लेस किसको किया है? बायजूस को। एंड ड्रीम इलेवन कब से कब तक रहेगा भाई? 2023 से 2026 तक। आगे है मेन सिंगल्स टाइटल कितने जीता है मलेशिया ओपन 2023 में? तो यह जीता है विक्टर एक्सेल्सन ने, याद रख लेना। एंड विक्टर एक्सेल्सन जो है किस कौन सा गेम खेलते हैं? हॉकी खेलते हैं, सॉरी सॉरी हॉकी बोल रहा हूँ, बैडमिंटन खेलते हैं, ठीक है, याद रख लेना। विमेन सिंगल्स का टाइटल जीता है यहाँ पर अकाने यामागुची ने, पता होना चाहिए। चलो आगे देखो, यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स के मेडल्स मैं आपको याद कराता हूँ जो कि एग्जाम में काफी बार पूछे जा रहे हैं अभी, है ना। Summer Olympic and summer Paralympics and Commonwealth Games के मेडल्स एक बार याद रख करते हैं। समर ओलंपिक्स की बात करें तो टॉप किया है यूएसए ने 113 मेडल्स के साथ। मैस्कोट था मिराई तोवा, एडिशन था बत्तीसवां, होस्ट कंट्री था जापान के टोक्यो में आयोजित हुआ है, ठीक है। इंडिया की पोजीशन रही है फोर्टी एट्थ, याद रख लेना। समर ओलंपिक दो हज़ार इक्कीस की बात कर रहा हूँ। टोटल मेडल जीते हैं सात, एक गोल्ड, दो सिल्वर, चार ब्रॉन्ज। एंड एक गोल्ड किसने दिलाया था हमें? नीरज चोपड़ा ने, है ना। समर पैरालंपिक्स की बात करें तो यहाँ पर टॉप किया है चाइना ने, दो हज़ार सात मेडल्स इन्होंने टोटल जीते हैं। मैस्कोट था सोमेटी, एडिशन था सोलहवां, होस्ट था जापान के टोक्यो में ही आयोजित हुआ था, ठीक है। इंडिया का पोजीशन रहा था ट्वेंटी फोर्थ, चौबीसवें स्थान पर रहा था। टोटल मेडल इंडिया ने जीते थे उन्नीस, जिसमें पांच गोल्ड थे, आठ सिल्वर थे एंड छह ब्रॉन्ज थे। कॉमनवेल्थ गेम्स दो हज़ार बाईस की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे टॉप किया था ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ अठहत्तर मेडल्स के साथ। मैस्कोट था पेरी जो कि एक बुल था। एडिशन की बात करें तो बाईसवां एडिशन था ये, होस्ट कंट्री था इंग्लैंड, इंग्लैंड के बर्मिंघम में आयोजित हुआ था ये। इंडिया की पोजीशन यहाँ पर रही थी चार, चौथे नंबर पे था इंडिया। टोटल मेडल इंडिया ने जीते थे सिक्सटी वन, जिसमें बाईस गोल्ड थे, सोलह सिल्वर थे एंड तेईस ब्रॉन्ज थे, याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। फिर यहाँ पर देखो मेंस का हॉकी वर्ल्ड कप, मैंने आपको पीछे प्रश्न भी कराया ना, किसने जीता? जर्मनी ने जीता, थर्ड टाइटल था, हराया था फाइनल में बेल्जियम को। थर्ड प्लेस पर आया नीदरलैंड्स, होस्ट कंट्री इंडिया मैंने आपको बता ही दिया था। मैस्कोट था ओली टर्टल, याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। फिर बात करें यहाँ पर मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जो दो हज़ार छब्बीस वाला है वो कहाँ पर आयोजित होगा? बेल्जियम एंड नीदरलैंड्स दोनों मिलकर आयोजित करेंगे, ये आपको पता होना चाहिए। बाकी top scorer, best player, best goalkeeper, ये सभी आप देख लो एक बार।
आगे जो है, आगे अब कुछ नहीं है। आगे पीडीएफ के लिए आप क्या करोगे, टेलीग्राम के चैनल हमारा ज्वाइन कर लीजिए, Indo Pathshala सर्च करके, वहां पर आपको सारी वीडियोस की बिल्कुल फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड कराए जाते हैं। Thank you for watching video, thank you so much.